आप चाहे इस बात पर ध्यान दें या ना दें, लेकिन आप वायुमंडल में उपस्थित छोटे छोटे कणों से हमेशा घिरे रहते हैं। इन कणों को हम पीएम या पार्टिकुलेट मैटर कहते हैं। अगर आप टीवी पर न्यूज़ देखते हैं या न्यूज़पेपर पढ़ते हैं तो आपने PM 2.5 और PM 10 के बारे में ज़रूर सुना होगा। इन पार्टिकुलेट मैटर्स में मुख्यतः धूल, धुआँ, परागकण, कुछ ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक केमिकल्स होते हैं। ये कण हमारी हर सांस के साथ हमारे शरीर में प्रवेश करते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इन कणों का हमारे शरीर के अंदर क्या होता है? जैसे ही ये कण हमारी नाक में जाते हैं, कुछ तो छींक से तुरंत ही बाहर निकल जाते हैं। हमारी नाक में छोटे छोटे बाल होते हैं जिन्हें cilia कहा जाता है। जब हम सांस लेते हैं तो ये बाल हिलते हैं। इनकी गति कुछ ऐसी होती है कि धूल के कण अपने आप ही बाहर आ जाते हैं। इस कारण ही कुछ कण भोजन की नली में भी चले जाते हैं, जो पाचन मार्ग से होते हुए वेस्ट के साथ बाहर निकल जाते हैं। इसके बाद जो कण श्वसन तंत्र या सांस की नली में आ जाते हैं, वो mucous में फंस जाते हैं। ये mucous एक तरह का तरल पदार्थ है जो श्वसन तंत्र में निकलता है। इस तरह फंसे हुए कण कफ के रूप में बाहर निकल जाते हैं। इतनी सुरक्षा के बावजूद भी कुछ कण फेफड़ों के अंदर तक पहुँच जाते हैं। फेफड़ों के भीतरी भागों में छोटी छोटी कोशिकाएँ होती हैं, जिन्हें phagocytes कहते हैं। ये कोशिकाएँ कुछ कणों को नष्ट कर देती हैं। इस तरह शरीर के अंदर से ज़्यादातर PM 10 साइज़ के कण बाहर निकल जाते हैं या नष्ट हो जाते हैं। लेकिन PM 2.5 साइज़ के अधिकतर पार्टिकल्स अभी भी बचे रहते हैं। इन पार्टिकल्स के शॉर्ट टर्म एक्सपोजर से आंख, नाक और गले में खराश व जलन की शिकायत हो सकती है। PM 2.5 के कुछ पार्टिकल्स खून में मिल जाते हैं और kidney के रास्ते होते हुए पेशाब के माध्यम से बाहर निकल जाते हैं। कुछ पार्टिकल्स छोटी छोटी धमनियों में एकत्रित होने लगते हैं, जिससे वे फूल जाती हैं। लंबे समय तक इन पार्टिकल्स के एक्सपोजर से असामान्य दिल की धड़कन, हृदय रोग तथा दिल के दौरे तक की समस्या आ सकती है। और अगर दिमाग में उपस्थित कोई धमनी में सूजन आ जाए तो लकवा तथा सेरिब्रल पैल्सी का खतरा बढ़ जाता है।
यहाँ पर यह बात ध्यान देने वाली है कि सभी पार्टिकल्स खून में नहीं मिल पाते हैं और फेफड़ों में ही इकट्ठा होने लगते हैं। इससे ब्रोंकियल ट्यूब्स के बंद हो जाने से फेफड़ों की क्षमता कम होती चली जाती है और लोगों को अस्थमा भी हो सकता है। लंबे समय तक इन पार्टिकल के एक्सपोजर से महानगरों में अस्थमा एक सामान्य बीमारी होती जा रही है। कंस्ट्रक्शन साइट्स व खदानों में काम करने वाले मजदूरों को silicosis नामक रोग भी इसी वजह से होता है। फेफड़ों में इकट्ठा होने वाले इन कणों में कुछ फेफड़ों में जलन और घाव तक पैदा कर सकते हैं। इससे सांस संबंधी बीमारियां और फेफड़ों में इन्फेक्शन होने की संभावना बहुत बढ़ जाती है। इसके अलावा धूम्रपान और गाड़ी से निकले हुए धुएं के कण हमारे शरीर की कोशिकाओं में जाकर डीएनए को डैमेज भी कर सकते हैं। डीएनए में परिवर्तन की वजह से कैंसर जैसी जानलेवा बीमारी भी हो सकती है। PM 2.5 साइज के कण आपके शरीर में त्वचा के माध्यम से भी आ सकते हैं, क्योंकि ये कण त्वचा पर मौजूद छिद्रों से लगभग 20 गुना तक छोटे होते हैं। इससे त्वचा की खुद को नया बनाते रहने और हानिकारक तत्वों से छुटकारा पाने की क्षमता भी कम हो जाती है। PM 2.5 से हर साल लगभग 37 लाख लोगों की मौत हो जाती है। तो आपके लिए अच्छा यही होगा कि आप इस पॉल्यूशन को ज़्यादा से ज़्यादा अवॉइड करने की कोशिश करें और पर्यावरण को बचाने का प्रयास करें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, कमेंट और शेयर करें। पार्टिकुलेट मैटर के बारे में जानने के लिए हमारी कैजुअली एक्सप्लेन सीरीज़ का वीडियो देखना ना भूलें। और इस तरह के और भी इंटरेस्टिंग और साइंस से भरपूर वीडियो के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।